नाग पंच्मी पर भगवान शिव के साथ नाग देवता की भी पूजा का प्रावधान है नागों के राजा वासुकी भगवान शिव के गले में लपेटे हुए हैं आये जानते हैं इसका क्या रहस्य है नाग पंचमी का पर्व हिंदु धर में बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखता है इस दिन लोग भगवान शिव के साथ नाग देवता की भी पूजा करते हैं उन्हें दूद पिलाते हैं माना जाता है कि नाग पंचमी के दिन महादेव के अलावा नाग देवता की पूजा करने से काल सर्फ दोस और राहु केतु के बुरे असर से छुटकारा मिल जाता है हिंदी पंचांग के अनुसार नाक पंचमी का पर्व हर साल सावन मास के सुकल पक्ष की पंचमी तिथी को बनाये जाता है। भगवान शिव को सावन मास के साथ ही साथ नाग भी बहुत प्रिय हैं। इस मास में सिव की पूजा करने से नाग देवता की भी पूजा हो जाती है। इससे भगवान सिव के भक्तों को सभी मानो कामनाय पूर्ण होती है। देवों के देव महादेव का स्वरूप अन्य सभी देवी देवताओं से बिलकुल अलग है। भगवान सिव के सिर पर चंद्रमा, हाथ में त्रिसूल और दमरू, उनकी जटाओं में गंगा, देव में भभूती और गले में साप लपेटे हैं। लेकिन इन सब के पीछे कुछ न कुछ रह से जरूर है। नाग राज वासुकी के लपेटे रहने के बारे में एक पौरानिक कथा प्रचलित है। इस कथा के अनुसार नागों के राजा वासुकी अपने सगे संबंधियों एवं परिवार के साथ पातालोक में रहते थे। नहीं की थी। समुद्र मंथन के समय नाग राज वासुकी ने मेरू परवत से लिपट कर रसी का कार किया था। एक तरफ दानाव और एक तरफ देवता उन्हें पकड़ कर खीच रहे थे। इस दौरान नाग राज बुरी तरे से घायल हो गए थे। संसार के कल्यान हेतु समुद्र मंथन के कारे में इनके अतुलनी सहयोग से भगवान सिव अतिप्रसन हुए और उन्हें अपने गले में सुशोभित करने का वरधान दिया। तबी से नागराज वासुकी भगवान सिव के गले में हार के रूप में विराजमान होकर उनकी सोभा बढ़ा रहे हैं। वही नागराज वासुकी के भाई शेशनाग भगवान विश्णु की सैया सरूप में विद्यमान हैं। नाक पंचमी के दिन नागों की पूजा से भगवान सिव प्रसन होकर भगतों के सभी कस्ट दूर करते हैं और उन्हें मन वांचित फल प्राप्त होने का वर्दान भी देते हैं आप लोगों को वीडियो अगर अच्छी लगी तो हर हर महादेव लिखिएगा कमेंट में और साथ ही आप लोग इस वीडियो में मेरे साथ बने रहे इसके लिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद और जहिन दोस्तों